तो देखो इसमें exercise 6.3 में हमें प्रवणता निकालने के लिए बोलेगा ये, और जो हमने d y by d x निकालना सीखा है वो प्रवणता ही होती है। जो हमने पिछले एक्सरसाइज में फाइव चैप्टर में निकालना सीखा है वो d y by d x प्रवणता होती है, यानी कि एक्स के साथ वाई में change, d y by d x, जैसे जैसे एक्स बदलता है वाई कैसे बदलता है वो हमने सीखा है। तो वो जो d y by d x है वो प्रवणता ही है। हमें यहाँ यही चीज़ निकालनी है जो बोल रहा है प्रवणता निकाली, तो प्रवणता d y by d x, English में slope कहते हैं इसे। तो निकालेंगे क्या हो जाएगा ये, निकालो इसका चार तिया बारह एक्स क्यूब और माइनस चार, ये निकल के आ गई। लेकिन ये तो कर्व है और कर्व की ये प्रवणता होगी, लेकिन प्रवणता अलग-अलग जगह पर अलग-अलग होती है। अब इसने एक पॉइंट दिया है x इक्वल टू फोर पर, ठीक है ना, इसने दिया है x बराबर चार पर निकालनी है, तो ठीक है इसमें x बराबर चार रख लेते हैं, तो d y by d x, और इसे है ना ऐसे लिखते हैं भाई, जैसे x बराबर चार पर निकाल रहे हैं तो यहाँ पर लिख देते हैं x बराबर चार नीचे, जिस पॉइंट पर हम निकालना चाह रहे हैं। अब निकालो इसमें x का मान चार रख लो, तो ट्वेल्व और फोर का होगा क्यूब और माइनस फोर कितना हो गया,
चौंसठ
चौंसठ हो गया और माइनस चार, इसी गुना कर लो
सात सौ बीस।
भाई, बारह चौक अड़तालीस, चार और बारह छः बहत्तर, चार छिहत्तर, और इसमें से चार घटा के सेवन सिक्स फोर आ गई। तो इस तरह से ये इसकी प्रवणता निकल के आ गई है। ऐसी करके निकालनी है। तो दूसरा क्वेश्चन है, ये अंश बटे हर के फॉर्मूले से इसका डी बाई डी एक्स निकलेगा और फिर इसमें एक्स बराबर दस रख देना है। ठीक है, तो करो जरा इसे। दूसरे में y दिया हुआ था, d y by d x division फॉर्मूले से निकाल लिया, और x इक्वल टू टेन पे पूछा था इसमें, दूसरे में टेन पे, चलो ये हो गया। तीसरा y equal to x cube minus x plus one d by d x, d by d x x equal to two, ये निकाल दिया। फोर्थ में y इक्वल टू दिया हुआ है x cube minus three x plus two, d by d x निकाला और d by D x में एक्स इक्वल टू थ्री रख के ये आगे प्रवणता। फिफ्थ में x equal to a cos cube theta, y equal to a sine cube theta, d x by d theta, d y by d theta से d y by d x निकाल दिया और theta equal to pi by four रख दिया। चौथा पांचवा हो गया।
हाँ भाई देखो, इसमें हमें वैसे ही करना है जैसे अब तक करते आ रहे हैं। तो d x by d theta निकालेंगे, कितना हो जाएगा, वन का जीरो और इसका ए कोस थीटा। इस तरह से यहाँ से d y by d theta निकालेंगे तो बी और कोस स्क्वायर थीटा कैसे करते थे, टू कोस थीटा और फिर कोस थीटा का माइनस साइन थीटा, ये हो गया।
दोबारा साइन साइन
फिर इसके बाद निकालते थे हम क्या, d y by d x, ठीक है। तो d y by d x निकालेंगे तो इसको इससे भाग करेंगे, यानी कि ऊपर उसे लिखेंगे minus two b cos theta sine theta और बटे में minus a cos theta. Minus से माइनस कैंसिल हो गया, कोस थीटा से कोस थीटा कैंसिल हो गया, और ये कितना आ गया, two b by a sine theta. देखो अब ये तुम्हें बताता हूँ क्योंकि अब तक इस तरह के सवाल नहीं आए थे। ये जो d y by d x निकालते हैं, अगर ये कोई कर्व है, ठीक है, इसका कोई ये पॉइंट लिया हमने, इस पॉइंट पर जो इसको स्पर्श करने वाली लाइन है, समझना ये बात, इस रेखा की प्रवणता निकलती है ये
टेंजेंट की
टेंजेंट की, ठीक है ना, टेंजेंट की निकलती है ये। और अगर <clears throat> ये हमसे पूछ रहा है अभिलंब, तो अभिलंब जो है इस रेखा पर जहां ये इसको टच कर रही है, टेंजेंट को इंग्लिश में टेंजेंट, Hindi में स्पर्श रेखा कहते हैं, ठीक है। तो ये टेंजेंट जो है स्पर्श रेखा ही है। स्पर्श रेखा की प्रवणता अलग अलग पॉइंट पर अलग अलग होगी। अगर मान लिया यहाँ कहता तो स्पर्श रेखा फिर इस तरह से खींचती, यहाँ कहता तो स्पर्श रेखा ऐसा खींचती, ठीक है ना। अब अभिलंब क्या होता है? अभिलंब होता है इस पॉइंट पर परपेंडिकुलर, इस लाइन के परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री का कोण बनाने वाली रेखा, उसे अभिलंब कहते हैं। इस रेखा पर, स्पर्श रेखा पर जो लंब रेखा है, इस पॉइंट पर जो लंब रेखा है उसे हम अभिलंब कहते हैं, ठीक है ना। अगर पूछता है कोई अभिलंब क्या है, तो यहाँ इस जो ये स्पर्श रेखा है, ये जहाँ इस पॉइंट पर टच कर रही है, इसी पॉइंट पर अगर इस रेखा पर लंब खींचा जाए तो उसे अभिलंब कहते हैं। और लंब जो है हमेशा 90 डिग्री का कोण बनाता है। तो इसलिए अभिलंब की अगर प्रवणता निकालनी हो तो अभिलंब की प्रवणता का जो तरीका है वो ये है कि प्रवणता पहले स्पर्श रेखा की ही निकालोगे और फिर उसे उल्टा कर दोगे और माइनस से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया और इसे ऊपर कर दिया ए अपॉन टू बी और साइन थीटा चला गया बटे में ही, इस तरह से।
या A upon two B sine theta लिख दो, एक ही बात है वो तो। तो ये होती है अभिलंब की प्रवणता, यानी कि पहले हमने निकाल ली स्पर्श रेखा की, फिर उसका उल्टा कर दिया और माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इस तरीके से हमारी अभिलंब की प्रवणता निकलती है। और इस अभिलंब की प्रवणता, अब ये पॉइंट कह रहा है क्या, theta equal to
pi by
pi by two, तो theta equal to pi by two रख लो इसमें, ठीक है ना। तो theta equal to pi by two रखने पर, तो रखेंगे इसमें m, प्रवणता को m से लिखते हैं ज़्यादातर, है ना, तो ये m हो जाएगी, ये कितनी, minus sine pi by two रखने पे तो वन आ जाएगा, तो बस यही आ गया minus A upon two B, ठीक है। हम क्या करेंगे, d y by d x निकालो ऐसे ही जैसे पहले करते आ रहे थे, तो कितना जाएगा, three x square minus six x और माइनस नाइन, ठीक है। अब ये कह रहा है कि उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखा, अब ये थोड़ा सा समझने की जरूरत है, एक्स अक्ष के समांतर है।
सबसे समांतर
तो अगर हम ये बनाते हैं एक्स अक्ष और वाई अक्ष, ठीक है ना, एक्स अक्ष कौन सी होती है और वाई, ठीक है, ये वाई है।
ये वाली
अब ये क्या कह रहा है इसमें कि जो स्पर्श रेखा है, ये बात है बस समझने की, कि जो स्पर्श रेखा है वो एक्स अक्ष के समांतर है। भाई कर्व चाहे जैसा भी होगा, ये कर्व हो गया, तो यहाँ जो स्पर्श रेखा जो निकल कर आ रही है वो इस तरह की है कि वो एक्स अक्ष के समांतर आ रही है, ये एक्स अक्ष है, स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर है। उस पॉइंट को निकालना है, ये जो पॉइंट है ये वाला पॉइंट निकालना है, ये बिंदु निकालना है, यानी कि एक्स और वाई के मान निकालने हैं। तो अब ये इस तरह से सवाल देना शुरू करेगा और यही बात अब हमें सीखनी है। तो देखो ये अगर हम कहें ये कोई रेखा है, ये इसके साथ कितने डिग्री का एंगल बना रही है बता सकते हो?
ज़ीरो
जीरो डिग्री का। जीरो डिग्री से मतलब प्रवणता एक तुमने पढ़ा था दसवीं में है,
ग्यारहवीं में
ग्यारहवीं में आई है ना, प्रवणता का क्या फॉर्मूला था अगर कोण दिया हो तो, अगर थीटा एंगल दिया है तो किसी रेखा की प्रवणता का क्या फॉर्मूला था बताओ, ये पढ़ा तुमने ग्यारहवीं में। अगर एंगल थीटा दिया है तो प्रवणता है, बोलो, m equal to tan theta. तो एंगल तो पता चली गया हमें कितना है, जीरो, तो कितना हो गया, जीरो होगी। तो इस रेखा की प्रवणता जीरो होगी। तो अगर x अक्ष के समांतर है तो m का मान जीरो हो जाएगा। कैसे निकला पता चल गया? तो इसका मतलब d y by d x को अब जीरो लेना है तुम्हें। ये जो रेखा की प्रवणता निकाली है ये जीरो के इक्वल है। ये, ये जो तुमने निकाली है ना, ये इस रेखा की प्रवणता निकल के आई है, लेकिन इस रेखा की प्रवणता चूंकि ये इसके समांतर है तो जीरो होनी चाहिए, तो इसका मतलब इसे हम जीरो रख देंगे। तो यहाँ पर लिख भी देंगे चाहे d y by d x equal to zero रखने पर। तो जब जीरो रखेंगे तो थ्री, इसमें से देखो पूरे में से थ्री कॉमन आ रहा है, अंदर कितना आ गया x square minus two x minus three, ये आ गया। इसके फैक्टर कर सकें हम, कितने जाएंगे
हाँ थ्री वन जा थ्री
हैं, थ्री वन जा थ्री, तो एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस वन यही आएंगे ना, ये इसके फैक्टर आ गए।
थ्री वन जा थ्री थ्री
तो जब इसके फैक्टर आ गए तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या क्या निकल रही है बताओ।
ये थ्री कर दे माइनस वन।
एक तो माइनस वन निकल रही है, दूसरी थ्री निकल रही है। ये दो बिंदु निकल के आ रहे हैं एक्स के मान। एक्स के मान इनमें रख लो और वाई के मान निकल सकते हैं यहाँ से, क्योंकि हमें जो कोऑर्डिनेट चाहिए, जो बिंदु होता है, बिंदु में एक्स और वाई दोनों ही होते हैं, ठीक है ना। तो एक्स का मान अगर निकल गया तो इसमें रख लो, वाई का मान निकल जाएगा।
तो ये कैसे पता लगेगा माइनस वन रखें या थ्री रखें दोनों
हाँ दोनों ही रखो। हाँ तो माइनस वन रखेंगे तो कितना जाएगा, ये रखो माइनस वन का क्यूब माइनस वन, फिर इसमें रखेंगे माइनस वन का स्क्वायर, तो ये माइनस थ्री आ गया, ये प्लस के नाइन हो गया और ये प्लस सेवन हो गया, ठीक है।
माइनस वन सेवन
तो तीन और एक चार, और सोलह में से चार गए बारह आ गए, प्लस के बारह हैं, तो वाई का मान तो बारह आ गया।
बारह आ गए।
और अगर तीन रख के देखें तो इससे भी निकाल लो, तीन रखने पर क्या होगा,
एक घंटा पहले आ गए।
तो
तीन रखने पे जी तीन ये सत्ताईस
सत्ताईस हो गया और
वो भी माइनस सत्ताईस हाँ जी फिर ये माइनस सत्ताईस और प्लस सात।
ये भी सत्ताईस ही हो गया, ये भी सत्ताईस हो गया, तो ये तो कट गए,
हाँ जी ये माइनस सत्ताईस प्लस माइनस बीस आ गए जी।
ठीक है। तो बिंदु इस तरह से निकल के आगे, क्या क्या आगे बिंदु निकल के भाई, माइनस वन ट्वेल्व और थ्री माइनस ट्वेंटी, ये बिंदु आगे निकल गए। तो इस तरह से निकाल रहे हैं ये, ठीक है, कर दे सब।
हम क्या करते हैं?